न्यूजीलैंड ने श्रीलंका के खिलाफ पाँच विकेट और 26.4 ओवर से आसानी से मैच जीतकर सेमीफाइनल में अपनी जगह लगभग पक्की कर ली है। न्यूजीलैंड की टीम भारत के खिलाफ सेमीफाइनल खेलने वाली है तो यह मैच मुंबई में होगा। भारतीय टीम का नीदरलैंड के खिलाफ सीरीज में सिर्फ एक मैच बचा है और ये 14 तारीख को खेला जाएगा। इस मैच में भी भारत की जीत पक्की मानी जा रही है। अगर ऐसा हुआ तो भारत सीरीज में बिना हार के सेमीफाइनल में पहुंचने वाली एकमात्र टीम होगी। भारत को कोई भी हरा नहीं पाया है, लेकिन पूर्व ऑस्ट्रेलियाई कप्तान Adam Gilchrist ने कहा है कि भारत को हराया जा सकता है। इसका सूत्र Gilchrist ने दिया है। भारत को हराना असंभव नहीं है। विश्व कप 2023 के अब तक के मैचों में भारतीय टीम ने शानदार प्रदर्शन किया है। Gilchrist ने कहा, इसलिए किसी भी टीम के लिए भारत को हराना बेहद चुनौतीपूर्ण होगा। लेकिन Gilchrist ने ये भी कहा है कि भारत को हराना नामुमकिन नहीं है। Gilchrist ने ये भी बताया है कि भारत को हराने के लिए क्या करना होगा। Gilchrist ने भारत को हराने के लिए बल्लेबाजी के नजरिए से कुछ सुझाव दिए। फाइनल के लिए ऑस्ट्रेलिया को दी गई सलाह। मोहम्मद शमी और जसप्रीत बुमराह रोशनी के नीचे खेलते समय बहुत खतरनाक होते हैं, इसलिए Gilchrist ने कहा है कि अगर भारत के खिलाफ जीतना है तो भारत को पहले गेंदबाजी करने की इजाज़त देनी चाहिए। ऑस्ट्रेलिया और भारत के आमने सामने होने का मौका अब सिर्फ फाइनल में है। इस संबंध में Gilchrist ने कहा है कि अगर ऑस्ट्रेलिया भारत के खिलाफ खेलते हुए टॉस जीतता है तो उसे पहले बल्लेबाजी करनी चाहिए। टॉस जीतने के बाद मुझे लगता है कि आपको टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करनी चाहिए। जिस तरह से भारत ने अब तक खेला है वह सर्वश्रेष्ठ है। मैं यह नहीं कह रहा हूं कि भारत रनों का पीछा करने में कमजोर है। टीम में Virat Kohli के रहते हुए भारत ने दिए गए लक्ष्य का सफलतापूर्वक पीछा किया है। Gilchrist ने कहा, अब तक सभी टीमें, लेकिन दिव्या के भारतीय गेंदबाज रोशनी में अन्य टीमों के लिए अधिक खतरनाक हैं। सिराज, शमी और बुमराह बहुत अच्छा प्रदर्शन कर रहे हैं। उनके खिलाफ रोशनी में बल्लेबाजी करना तुलनात्मक रूप से आसान होगा। सही समय पर भारत। Gilchrist ने कहा, भारत को सही समय पर एहसास हुआ कि उनके स्पिनर भारतीय परिस्थितियों में अधिक प्रभावी होंगे।